अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। तो आज जो है मैं आपको अरबी वर्ड सिखाने वाला हूं। अगर आप अरबी कंट्री, किसी भी कंट्री में आ रहे हैं तो आपको अरबी सीखना बहुत ज़रूरी है। अगर इस वीडियो को आप पूरा शुरू से लेकर अंत तक देख लेते हैं तो आप, मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि आप अरबी ना अरबी ना कुछ ना कुछ अरबी सीख लेंगे, जिससे आपको आगे चल के हेल्प होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, मेरे चैनल पर आ गए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएँ ताकि नई वीडियो आए तो तुरंत नोटिफिकेशन के ज़रिए आपको मिल जाए। सबसे पहला वर्ड है ब्रेकर। ब्रेकर को बोलते हैं मतब, मतब बोलते हैं। आवाज़ को बोलते हैं साउथ, साउथ बोलते हैं। आवाज़ को साउथ बोलते हैं। और ब्रेकर को बोलते हैं मतब, मतब बोलते हैं। आप लोग मेरी पुरानी वाली वीडियो नहीं देखे हैं तो आप लोग वीडियो उसको देख लीजिए, क्योंकि उसके बाद ये वाली पार्ट मैंने बनाए रखा हूँ। ठंडा को बोलते हैं बर्द, ठंडा को बोलते हैं बर्द, बर्द बोलते हैं। यहाँ पे ठंडा को लिखते समय थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है। गरम को बोलते हैं हार, गरम को बोलते हैं हार। तो लिखावट पे ना जाइएगा, मेरी बात को आप ध्यान दीजिएगा और थोड़ी बहुत आप मिस्टेक को जो है सॉरी मैं बोलता हूँ इसके लिए। बाहर को बोलते हैं बर्रा, बाहर को बोलते हैं बर्रा। अंदर को बोलते हैं खल, दाखिल, दाखिल बोलते हैं। अंदर को बोलते हैं दाखिल, बाहर को बोलते हैं बर्रा, बर्रा बोलते हैं। अंदर को बोलते हैं दाखिल, दाखिल बोलते हैं अंदर को। छुट्टी, छुट्टी को बोलते हैं इजाज़ा, छुट्टी को बोलते हैं इजाज़ा। और पलंग को बोलते हैं सर, सगीर, सगीर, सगीर का मतलब पलंग होता है। पलंग को बोलते हैं सगीर, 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 सगीर बोलते हैं पलंग को, सगीर बोलते हैं। और छुट्टी को बोलते हैं इजाज़ा, इजाज़ा बोलते हैं छुट्टी को। पेट्रोल को बोलते हैं बेंजीन, पेट्रोल को बोलते हैं बेंजीन। भरना को बोलते हैं एब्बी, एब्बी बेंजीन, एब्बी बेंजीन मतलब पेट्रोल भरो, एब्बी बेंजीन पेट्रोल भरो, पेट्रोल को बोलते हैं बेंजीन, भरना को बोलते हैं एब्बी। एब्बी का मतलब भरना होता है, पेट्रोल का मतलब बेंजीन। दाल, दाल को बोलते हैं फूल, फूल बोलते हैं, दाल को फूल बोलते हैं। अंडा को बोलते हैं बेद, बेद बोलते हैं अंडा को, अंडा को बोलते हैं बेद, बेद बोलते हैं। दाल को बोलते हैं फूल, फूल, फूल। अंडा को बोलते हैं बेद, बेद बोलते हैं अंडा को। रेस्टोरेंट को बोलते हैं मताम, रेस्टोरेंट, रेस्टोरेंट को बोलते हैं मताम। कुर्सी को कुर्सी बोलते हैं, कुर्सी को कुर्सी बोलते हैं। कोई भी एक मताम हो, जैसे उसमें नाश्ता वास्ता कराया जाता हो ना, उसे बोलते हैं मताम, मताम बोलते हैं। कुर्सी को कुर्सी ही बोलते हैं।
पढ़ाई को बोलते हैं तालीम, तालीम। पढ़ाई को तालीम बोलते हैं और किताब को बोलते हैं किताब, किताब को किताब ही बोलते हैं और पढ़ाई को बोलते हैं तालीम, तालीम। किताब को बोलते हैं किताब, पढ़ाई को बोलते हैं तालीम, पढ़ाई को बोलते हैं तालीम और किताब को किताब बोलते हैं। किचन को बोलते हैं मतबख, मतबख बोलते हैं किचन को। उसके बाद तकिया को बोलते हैं मुख, मुखदा, मुखदा, मुखदा बोलते हैं तकिया को। तकिया को बोलते हैं मुखदा, किचन को मतबख बोलते हैं, मतबख बोलते हैं किचन को और मुखदा बोलते हैं तकिया को। लिखना को बोलते हैं सज्जल, सज्जल। लिखना को मतलब सज्जल बोलते हैं। और उसके बाद कंबल को बोलते हैं बतानिया, बतानिया, बतानिया बोलते हैं कंबल को, कंबल को बोलते हैं बतानिया। लिखना को बोलते हैं सज्जल, सज्जल बोलते हैं लिखना को, बतानिया बोलते हैं कंबल को। बैठना, बैठना का मतलब इजलिस, इजलिस बोलते हैं अरबी में बैठना, बैठना को बोलते हैं इजलिस। हंसना को बोलते हैं यजहक, यजहक, यजहक का मतलब हंसना, यजहक का मतलब हंसना। इजलिस का मतलब होता है बैठना, इजलिस का मतलब होता है बैठना, बैठने को बोलते हैं इजलिस। घर को बोलते हैं बेत और रसोईया को बोलते हैं तब्बाख, तब्बाख। घर को बोलते हैं बेत और रसोईया को बोलते हैं तब्बाख, तब्बाख। घर को बोलते हैं बेत और रसोईया को बोलते हैं तब्बाख, तब्बाख बोलते हैं रसोईया को और घर को बेत बोलते हैं। मुबारकबाद को बोलते हैं मबरूब, मबरूब। मुबारकबाद को बोलते हैं मबरूब। आना, आना का मतलब होता है ताल, ताल, ताल मीन्स आना होता है। आना मतलब किसी को बुलाया जाता है ना, उसको बुलाते हैं यहाँ आओ, ताल हीना, ताल हीना मतलब यहाँ आओ। झाड़ू को बोलते हैं मकनसा, मकनसा, मकनसा। पीछे, पीछे को बोलते हैं वरा, वरा का मतलब पीछे हुआ और झाड़ू को बोलते हैं मकनसा, मकनसा, मकनसा। वरा का मतलब पीछे और झाड़ू को मकनसा बोलते हैं, झाड़ू को मकनसा बोलते हैं, पीछे को बोलते हैं वरा, वरा। ठीक है, तैब, ठीक है को बोलते हैं तैब, तैब का मतलब होता है ठीक है। जल्दी करो, यलसा, जल्दी करो यलसा भी बोलते हैं। और सुरा, सुरा मीन्स जल्दी, सुरा मीन्स जल्दी, सुरा मीन्स जल्दी। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी, वीडियो आपको अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें। इसके पिछले वाले भाग को जाकर मेरे YouTube channel पर देखें और उस पिछले वाले भाग में मैंने बहुत सारे अरबी शब्द सिखाए हैं जो आपको जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मा सलामा।